नमस्कार दोस्तों, आज इस पाम का एनालिसिस करते जो विदेश में रहने वाली भारतीय महिला का पाम है और इनकी वर्तमान आयु 41 इयर्स है। इस पाम को अगर ध्यान से देखें तो सफलता के साथ साथ रुकावटें, संघर्ष भी बहुत दिख रहा है इनके जीवन में, और पल पल पर संघर्ष है और पल पल पर सफलता भी है। ये सारी चीज़ें और जीवन रेखा पर एक डार्कनेस दिख रही है, तो हो सकता है इनकी तबीयत भी कुछ साथ ना देती हो या तबीयत के मामले में भी कोई डिस्टर्बेंस चलता हो। इस तरह से इनके जीवन चल रहा है। तो साथ साथ में बहुत सारे पॉज़िटिव साइन भी है और साथ साथ में संघर्ष भी दिख रहा है। एक एक करके लेंगे इस विषय को। अब देखें इनके पाम को, तो ये कंप्लीट रेक्टेंगल पाम है। जब इस तरह का रेक्टेंगल पाम होता है तो व्यक्ति बोलकर ज़्यादा अपने जीवन में कार्य करता है। और यहाँ पर सूर्य की, गुरु की उंगली थोड़ी सी बेंड हो रही है तो धार्मिक भावना भी इनमें अच्छी खासी होगी। और अंगूठा मध्यम किस्म का है तो मध्यम किस्म की पर्सनालिटी होगी, पर यहाँ से थोड़ा सा पतला है तो एक तो सेवाभावी मानसिकता रहती है, प्लस अपने हितों की रक्षा करने में थोड़े से कमज़ोर रहते हैं। और सूर्य की उंगली थोड़ी सी बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती भी काफ़ी होता है। और फर्स्ट फैलेंज एवरेज से थोड़े से बड़े है तो एनालिटिक पर्सनालिटी भी व्यक्ति की रहती है। और छोटी उंगली भी लगभग सूर्य उंगली के फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है तो फाइलिंग, डॉक्यूमेंटेशन, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, अकाउंट्स और मनी मैनेजमेंट में माहिर होते हैं। अब इनके कलर देखिए, हाथ का काफ़ी गुलाबी है, तो ये भी एक समृद्धि की निशानी है। व्यक्ति के जीवन में समृद्धि अच्छी रहती है। यहाँ पर देखें तो बुध पर्वत अच्छा खासा उभार लिए हुए, तो व्यक्ति सुंदर होता है, उसमें बोलने की कला अच्छी खासी होती है, अच्छी मिठास वाली बोली होती है और बिजनेस, व्यापार, वाणिज्य, विज्ञान, ये सारे गुण इनमें अच्छे खासे पाए जाते हैं। और उस पर बहुत सारी खड़ी लाइनें चल रही है और ट्रायंगल भी बन रहा है यहाँ पर, तो बहुत सारे शुभ साइन भी है इनके। यहाँ पर एक ट्रायंगल बन रहा है, तो ये भी व्यापार वाणिज्य में व्यक्ति को काफ़ी एक्सपर्ट बनाता है।
अब सूर्य पर्वत पर तो बहुत सारी साइनें हैं। सबसे पहले नज़र जाती है इस साइन पर, ये ट्रायंगल, और काफ़ी बड़ा ट्रायंगल है। इस तरह का बड़ा ट्रायंगल व्यक्ति को काफ़ी अमीर बनाता है, प्लस समृद्धि देता है, और व्यक्ति ने जो जो इच्छाएँ चाहिए रहती है वो लगभग पूरी होती है जीवन में इस ट्रायंगल के कारण। और यहाँ पर एक ट्रायंगल नहीं, दूसरे भी ट्रायंगल है, स्क्वायर भी है, यहाँ पर भी ट्रायंगल है और ये स्क्वायर भी है यहाँ पर। तो मल्टी सिटी का भी काम व्यक्ति के जीवन में रहता है, फैला हुआ कामकाज रहता है व्यक्ति का। ये सारे गुण यहाँ पर दिख रहे, यानी मनी से रिलेटेड सारी चीज़ें दिख रही है। और एक आभास तो ऐसे लगता है जैसे ये फिश साइन हो, पर फिश साइन जनरली इस तरह से बनती नहीं, पर एक आभास दे रही है। और एक लाइन ये इस तरह से निकल गई, इसके लिए ये फिश साइन नहीं है, ये केवल एक आभास सा है। पर ट्रायंगल और स्क्वायर और ट्रायंगल काफ़ी है, तो ये व्यक्ति को काफ़ी समृद्ध बनाते हैं। और यहाँ पर विद्या रेखा भी है व्यक्ति के जीवन में, तो व्यक्ति बेसिक ज्ञान काफ़ी अच्छा होता है व्यक्ति के पास, और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ तो इनके शनि पर्वत पर है, कितनी स्ट्रॉन्ग रेखाएं अप टू एंड तक जा रही है। ये अच्छे खासे समृद्ध रहेंगे अपने जीवन में, बुढ़ापे में अच्छे खासे, बहुत सारी वेल्थ होगी इनके पास, बहुत ज़्यादा। और इनका धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में भी ये खुद की इच्छा से खर्च करेंगे, क्योंकि व्यक्ति के पास जब ज़्यादा होता है तो व्यक्ति अपनी इच्छा से सामाजिक और धार्मिक क्षेत्र में खर्च करता है। तो इनके जीवन में छप्पन के बाद इस तरह की चीज़ होगी। और ये पर्वत थोड़ा सा दबा हुआ है, तो व्यक्ति को मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, प्लस जो आज मिलने वाला है वो दो दिन के बाद मिलता है, और दो दिन की <coughs> सॉरी, और जो दो साल के बाद मिलने वाला हो सकता है चार साल के बाद मिले, पर मिलता जरूर है। पर बहुत अच्छा शनि पर्वत पर लाइनें हैं, तो बुढ़ापे में अच्छी खासी समृद्धि इनके पास रहने वाली है। और एक लाइन जो इस तरह से चल रही है, ये हो सकता है ससुराल पैसे वाला मिले, मिला हो, या व्यक्ति खाने का शौकीन हो। अब चलते इनके गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत थोड़ा सा चाहिए वैसा नहीं है, शुक्र के मुकाबले काफी छोटा है और शुक्र काफी बढ़िया है, तो ये एक माइनस पॉइंट है। और अगर यहाँ से थोड़ा सा भी उभार ज़्यादा होता है, मुझे ज़्यादा लग नहीं रहा है, तो पति पत्नी के बीच में भी मतभेद होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पर इस तरह का गुरु पर्वत परिवार से दूर रखता है व्यक्ति को।
और यहाँ पर भी बहुत सारे पॉज़िटिव साइन है। ये एक ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पर, और गुरु पर भी ट्रायंगल व्यक्ति को काफ़ी अमीर बनाता है। बहुत बार देखा गया है व्यक्ति को सरकारी लाभ अच्छे खासे मिलते हैं, व्यक्ति को सरकारी पद भी मिल जाते इस तरह के, और सरकारी पद और ये सब लाभ नहीं मिले तो भी धन के मामले में ये ट्रायंगल गुरु पर्वत वाला काफ़ी लाभ देता है। और एक साइन और है इनके पाम पर, ये स्क्वायर, ये अगर ये कंप्लीट होगा स्क्वायर तो 32 साल के पहले खुद का घर, 36 साल पर अथॉरिटी पोजीशन, प्लस इतने बड़े स्क्वायर में व्यक्ति बड़े घर में रहने का सौभाग्य मिलता है। और सबसे बेस्ट साइन और है इनके पाम पर गुरु पर्वत पर, ये यहाँ पर बनने वाला स्टार। ये बहुत पीछे की उम्र में, लगभग 55 के आसपास, इनको जीवन में अचानक फॉर्च्यून राइज होगा इनका, बहुत बड़े पैमाने पर, और बड़े-बड़े लोग इनके संपर्क में आएंगे इस स्टार के बलबूते, बहुत बड़े-बड़े लोग संपर्क में आएंगे और अचानक फॉर्च्यून राइज होगा। और मल्टीपल इनकम की रेखा है, हॉरिजॉन्टल जितनी भी रेखाएं चलती है ये मल्टीपल इनकम की ओर इशारा करती है। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल पर देखें तो बहुत अच्छा अंदरूनी मंगल नहीं है। और यहाँ पर मुझे एक नहीं, अंदरूनी मंगल पर बहुत सारी रेखाएं भी है। ये चिंतित स्वभाव की ओर इशारा करती है। ऐसे लोगों को अगर इन्होंने कंट्रोल नहीं किया तो व्यक्ति डिप्रेशन का भी शिकार बनता है। और इसका बेस्ट इलाज है, पर ये विदेश में रह रहे, एक मेडिटेशन सबसे बेस्ट इलाज है। दूसरा है व्यक्ति भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाना, मंदिर में जाकर जल चढ़ाना। और तीसरा बेस्ट इलाज है रत्नों का। ये तीन इलाज है रत्नों का, मैं इनको व्हाट्सएप पर दे दूंगा और ये दो इलाज ये खुद कर सकते हैं। अब जहाँ पर रह रहे वहाँ पर मंदिर की सुविधा है कि नहीं पता नहीं, अगर भारत में होते तो यहाँ पे तो इजीली ये सुविधा मिलती है। पर ये चिंता रेखा काफ़ी है, ये काफ़ी जीवन को चिंता, चिंतित रखती है और बहुत चिंतित स्वभाव की ओर इशारा करती है। व्यक्ति डिप्रेशन का शिकार बनता है। अब चलते इनके भारी मंगल की ओर। भारी मंगल अच्छा खासा है। इस तरह का भारी मंगल जब किसी से मिलते हैं तो एनर्जी के साथ व्यक्ति मिलता है और सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। दूसरा, संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है, ये भी एक खासियत होती है। और यहाँ पर चंद्र पर्वत भी काफ़ी अच्छा है इनका, और जिसका भी विदेश से संबंध आता है उसका चंद्र पर्वत ऑलवेज अच्छा रहता है। और बहुत सारी यात्रा चंद्र पर्वत अच्छा होते होता है तो व्यक्ति इमेजिनेशन पावर काफ़ी हाई होता है, रिफाइंड सोच होती है, प्लस जो परचेस करते ही है वैल्यू फॉर मनी होती है। यानी अगर आपने पचास हज़ार की वस्तु कोई खरीदी तो वो साठ, सत्तर, अस्सी हज़ार तक की महंगी लगेगी। इतनी अच्छी चीज़ें आप लोग खरीद सकते हो। और यहाँ पर बहुत सारी रेखाएं चल रही है। ये टोटल यात्रा रेखा है, विदेश में आने जाने की रेखा है, और इनकी तो पूरी जीवन रेखा ही पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है। तो ऐसे लोग विदेश में सेटल हो ही जाते हैं और ये खुद भी विदेश में सेटल है ही है। और यहाँ पर एक अच्छा सा मनी ट्रायंगल इनके जीवन में बन रहा है। ये बहुत बड़ी इनकम के स्रोत जीवन में क्रिएट करवाता है, बहुत ज़्यादा। इस तरह का मनी ट्रायंगल बहुत सारी इनकम के स्रोत और बहुत ज़्यादा अमीर बनाता है मनी ट्रायंगल। और यहाँ पर देखें तो दो तीन जगह पर मुझे स्टार दिख रहे हैं राहु क्षेत्र में। एक यहाँ पर स्टार दिख रहा है और ये अचानक धन लाभ की ओर इशारा करता है। व्यक्ति के जीवन में अचानक धन लाभ बार बार होते, कई बार होते। एक यहाँ पर दिख रहा है स्टार, और तो ये स्टार व्यक्ति को बार बार अचानक धन लाभ देने में सक्षम रहते हैं। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर देखें तो लग्जरी रेखाएं तो है, जितनी भी मोटी रेखा है ये शुक्र रेखा है, ये धन के मामले में व्यक्ति को काफ़ी समृद्ध बनाती है। पर साथ साथ में यहाँ पर बहुत सारी आड़ी रेखाएं चल रही है, बहुत सारी। ये व्यक्ति के जीवन में एक रुकावटें लाती है। आपके कितने भी पॉज़िटिव साइन हो, अगर ये रेखाएं आपके हाथ में है तो आपको ऐसा लगेगा कि जीवन में किसी ने बांध के रखा है, आगे बढ़ने नहीं मिलता। इस तरह की फीलिंग व्यक्ति के जीवन में आती है। मैं इसका भी इलाज दूंगा इनको, बहुत आसान इलाज है। और शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा होने से व्यक्ति का प्रेजेंटेशन लेवल काफ़ी हाई रहता है, यानी खुद को अपने आप को व्यक्ति अच्छी तरह से प्रेजेंट करता है।
अच्छे कपड़े पहनेगा, अच्छी तरह से रहेगा। अब चलते इनके हार्ट लाइन पर। हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर इस तरह से जा रही है। तो ये व्यक्ति विश्वासु किस्म के इंसान रहते, किसी के सौ रुपये भी बाकी हो तो सामने से याद करके दे के आएंगे। और हार्ट लाइन डबल्ड है, इस तरह की डबल हार्ट लाइन वाला व्यक्ति खुद की जीवन नहीं जी पाता। बहुत सारी व्यक्ति के जीवन में बहुत सारी समस्याएं रहती है, बहुत सारी समस्याओं से जूझते रहता है, चाहे वो व्यापार की हो, कार्य क्षेत्र की हो, और व्यक्ति लड़ते रहता है, यानी व्यक्ति अपना जीवन नहीं जी पाता। इस तरह की हार्ट लाइन वाला किसी और के लिए जीता है। ये एक सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है जब भी आपकी हार्ट लाइन कहीं पर भी डबल्ड हुई तो, और डार्क हुई तो। और यहाँ पर देखा जाए तो इनकी हार्ट लाइन यहाँ तक डार्क है, उसके बाद लाइट है, फिर भी पर डबल्ड है ही है, तो कोई ना कोई जीवन में, पर यहाँ से हार्ट लाइन इनकी अच्छी खासी बन रही है स्मूथ, पर ये पीरियड ही लगभग पैंसठ के बाद का है, पर उसके पहले डबल चल रही है। तो व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई आपाधापी चली चलती ही रहती है, व्यक्ति अपना जीवन उतना शांति से जी नहीं पाता। अब चलते इनके जीव माइंड लाइन पर। माइंड लाइन पर भी देखे तो यहाँ से शुरू होकर गुरु पर्वत से शुरू होती है और सीधी चलकर यहाँ आ रही है। तो जब भी गुरु पर्वत से माइंड लाइन शुरू होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी करने के लिए पूरा जोर लगाता है और महत्वाकांक्षा पूरी करता भी है। और सीधी चल रही है और थोड़ी सी छोटी है, तो एक सर्टन दबाव आने के बाद व्यक्ति विस्फोटक भी हो जाता है। और उसका भी कारण एक और है, इनकी हार्ट लाइन से एक स्ट्रॉन्ग रेखा नीचे चल रही है, ये व्यक्ति को गुस्सा दिलाती है। और इनकी माइंड लाइन पर भी देखे तो बहुत सी छोटी-छोटी रेखाओं का वार है, तो ये जब भी वार आता होगा, हो ना हो इनको कमर का दर्द जीवन में आता होगा। जो आठ दस दिन का, चार दिन का, दो दिन का जो कमर का दर्द होता है वो व्यक्ति को सहन करना पड़ता है, आप बेड से उठ नहीं पाते हो, इस तरह का जो दर्द होता है वो होता है व्यक्ति को जब भी माइंड लाइन को कोई रेखा काटती है तो, क्योंकि माइंड लाइन का सीधा संबंध कमर से है और उस पर कोई भी वार आया और व्यक्ति को टेंस भी आता है, साथ में उस तरह का पेन भी उठाना पड़ता है।
तो इनके जीवन में देखे तो सब कुछ होते हुए भी काफी संघर्ष दिख रहा है हर जगह पर, चाहे वो माइंड लाइन हो चाहे हार्ट लाइन हो, हर जगह पर समृद्धि के साथ साथ पेन भी दिख रहा है। अब चलते इनके जीवन रेखा पर। जीवन रेखा को देखें तो कंप्लीट यहाँ से शुरू हो रही है और ऐसे चलकर सीधी चंद्र पर्वत पर जा रही है। और इसी रेखा पर देखें तो कई जगह पर जो मोटी मोटी रेखाओं ने काटा है उसका ही मैं जिक्र करूंगा। एक लगभग 24 साल के आसपास राहु रेखा ने स्ट्रांगली काटा है और उसके बाद एक दो साल के बाद अच्छी खासी प्रोग्रेस भी इनको मिली होगी, क्योंकि एक प्रोग्रेस लाइन भी इनकी वहाँ से जा रही है। एक लगभग सैंतीस के आसपास इनके राहु रेखा ने काटा है, एक 41 के आसपास, एक 44 के आसपास, एक 46 के आसपास और एक 48 के आसपास। ये इतनी रेखाएं मोटी मोटी है, पर इन रेखाओं के साथ साथ भी देखें तो बहुत सारी छोटी छोटी राहु रेखाओं ने भी बार बार हर एक दो साल में कोई ना कोई विघ्न इनके जीवन में लाया होगा। और इनकी ये जो जीवन रेखा है दो तरफ इंडिकेशन देती है, या तो इनकी तबीयत खराब रहती होगी या ये संघर्ष की ओर इशारा करती है। व्यक्ति के जीवन में संघर्ष भी काफ़ी होता है। तो ये लगभग 24 से लेके लगभग 48 साल तक या 46 साल तक ये संघर्ष दिख रहा है। और तबीयत भी खराब रहती होगी तो उस पीरियड तक इनको रहेगी और उसके बाद अच्छा खासा जीवन इनका स्मूथली चलेगा। पर बीच-बीच में छोटी-छोटी बाधाएं इनको 15 दिन की, महीने की, डेढ़ महीने की बाधाएं कंटिन्यू दिख रही है, कंटिन्यू। अब यही चीज इनके फेट लाइन पर भी दिख रही है, यही चीजें माइंड लाइन पर, यही चीजें हार्ट लाइन पर दिख रही है। और यहाँ पर देखे तो इनकी फेट लाइन को भी देखे तो यहाँ पर चली और इसी के बीच में एक कट लगभग 22-23 के आसपास आया, एक लगभग 26-27 के आसपास, एक लगभग 28 के आसपास और ये एक लगभग 32-33 के आसपास, और यहाँ पर वापस थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आता दिख रहा है। ये पीरियड काफ़ी संघर्ष वाला रहा होगा, 33 से लेके छत्तीस तक का, उसमें फेट लाइन काफ़ी एकदम हल्की हो चुकी है। और उसके बाद भी देखे तो एक कट लगभग सैंतीस के आसपास, एक कट अड़तीस के आसपास, एक कट थर्टी नाइन के आसपास, और ऐसे चल ही रहा है इनका, एक चालीस के आसपास, इस तरह से कंटिन्यू कट चल रहा है। पर इसके बाद ये फेट लाइन अच्छी खासी स्ट्रांग होते हुए आगे बढ़ रही है और यहाँ पर एक सेकेंडरी बिजनेस और इनका शुरू होगा और वो चलेगा। और उस पर भी देखिए, उस पर भी बयालीस तिरालीस के आसपास एक कट है, एक पैंतालीस छियालीस के आसपास कट है, एक तिरपन के आसपास, एक बासठ के आसपास एक ही राहु रेखा ने काटा, एक यहाँ पर भी, यानी बीच बीच में कोई ना कोई रुकावटें इनके जीवन में दिख ही रही है। सफलता के साथ साथ कहीं ना कहीं संघर्ष भी साथ साथ में ही चल रहा है। तो बहुत रेयर में इस तरह से पाम आते हैं जिनमें इस तरह की चीज दिखती है। आपको सफलता मिल रही है पर साथ साथ में संघर्ष भी काफी दिख रहा है और जितनी भी रुकावटें आती है वो आर्थिक नुकसान भी करवाती है। पर ओवरऑल अगर देखें पूरे पाम का जीवन का आप निचोड़ निकालोगे तो आप ह्यूज लेवल की वेल्थ क्रिएट करोगे आप जीवन में, ह्यूज लेवल की, क्योंकि इतना अच्छा मनी ट्रायंगल, इतने सारे पॉज़िटिव साइन है व्यक्ति को बहुत समृद्ध बनाते। और ये अगर साइनें नहीं होती और इस तरह की रेखाएं होती तो व्यक्ति काफ़ी तकलीफें उठाता है। पर ये इतनी पॉज़िटिव साइनें आपके हाथ में है तो आपको वो पॉजिटिव जो रुकावट है वो बहुत छोटी लगती होगी, बहुत छोटी महसूस होती होगी, क्योंकि बहुत सारे पॉज़िटिव साइन है आपके हाथ में। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।